प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन नंबर 52 आपसे बोल रहा है sum of last two terms of AP is 60। AP की लास्ट की जो दो टर्में हैं उनका सम दे रखा आपको 60। तो आपको पता है लास्ट टर्म तक का सम, अगर मैं ये कहूँ कि लास्ट टर्म, तो लास्ट टर्म होती है ए एन, और लास्ट से पहली वाली जो होगी वो होगी ए एन माइनस का वन, इसका सम दे रखा आपको 60, ठीक है। और आपसे कह रखा है कि 11 जो है वो फर्स्ट टर्म है और कॉमन डिफरेंस जो है वो 2 है, तो आप ये बताओ कितनी टर्म है उस एपी के अंदर। कंडीशंस बन गई ये लास्ट टर्म और लास्ट से पहली वाली टर्म का सम कितना 60। इसको ओपन करो, ये हो जाएगा ए प्लस एन माइनस का वन इंटू डी। वहीं अगर आप इसको ओपन करोगे तो ए प्लस एन की जगह आ जाएगा एन माइनस वन, क्योंकि ये टर्म है, यहाँ एन था तो एन आया, यहाँ एन माइनस वन है तो एन माइनस वन, फिर माइनस का one, A plus N minus का वन इंटू डी, और ये हो जाएगा 60 के बराबर, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं, थोड़ा सा आसान बना लेते हैं। पहले टर्म कितनी है आपके पास 11, तो 11 यहाँ से आया, 11 यहाँ से आया, तो 22 हो जाएगा। डी इसके पास भी है, डी इसके पास भी है, डी कॉमन ले लो, डी की वैल्यू कितनी है 2, 2 आपने कॉमन ले लिया, ये यहाँ से एन माइनस का 1 बचेगा, जबकि यहाँ से एन माइनस का 2 बचेगा, ठीक है। और ये 60 चल रहा है। कैलकुलेशन है मेरी अलग हो सकती है, आपकी अलग हो सकती है, आप अपने हिसाब से करें, मैं अपने हिसाब से कर रहा हूँ। यहाँ से मैं एक काम कर लेता हूँ, 2 कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ से बचेगा 11 प्लस ये है एन और ये है एन, तो ये हो जाएगा 2n, ये माइनस का 1 माइनस का 2 तो माइनस के 3, और ये हो जाएगा 60। 2 से काटेंगे 60 को तो 30 बार चला जाएगा। तो यहाँ से देखेंगे 11 में से 3 निकालेंगे तो कितना बचेगा 8, प्लस के two N is equal to आ जाएगा 30, 8 उधर जाकर माइनस का तो two N is equal to हो जाएगा 22, यहाँ से एन निकालोगे तो एन इज इक्वल टू हो जाएगा 11। तो कहाँ दे रखा है 11, option number C is the correct. Conditions आप पहचान हुई है, अगर कंडीशंस आपने पहचान ली तो मुझे नहीं लगता फिर क्वेश्चन में कुछ भी बचा है। आपसे कह रखा है लास्ट टर्म और लास्ट से जस्ट पहली वाली जो कि ए एन माइनस वन है, इनका योग 60 है, तो आप बताओ टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो जाएंगे। तो आपने सॉल्व कर लिया इसको।